मंच पे बैठे वे सिख कौम के सभी महापुर्ष संत महात्मा मैं तो आज अपने प्रिवार की तरफ से अपनी पार्टी की तरफ से मैं आज इस दस्तार की जो रसमेश में शामिल होने के लिए आये था क्योंकि मेरे पिता सिरी चोधरियों पर का चुटाला जी जब कभी भी करनाल से कैथल गए या जब भी इस इलाके में आये चाहे वो मुख्यमंद्री थे चाहे वो अपोजिशन में थे उन्होंने हमेशा यहां आ करके संतराम सिंग्जी से मिल करके कैसे इस इस इलाके की वैबूती कैसे इस इलाके को आगे ले जाए जाए जास के कैसे लोगों का भला किया जास के इसके लिए चर्चा करते थे और संजी भी अनेक दफाग चुटाला साब से दिली मिले चंडी गड़ में मिले यहां तक भी हमारे घर फार्म पे भी जाकर के आए तेजा खिड़ा में भी मिल के आए उनका उनसे एक अलग लगाव अलग एक प्यार था और जब मुझे उन्होंने जब शादत दी जब उन्होंने किसानों की इस लड़ाई में उस किसान के साथ जिस धंसे केंदर की सरकार बरताव कर रही थी उस चिसको ज्यादा देर तक उस किसान की पीड़ा को खतम किया जाए इसके लिए जहां उन्होंने अपने आपको शादत देने का काम किया कि किसान के साथ न्याय हो जाए मेरी जिन्दगी बेशक जाए लेकिन मेरे देश का अंदाता जो है जो नाकेवल देश का पेट भरता है बलकि जिस अंदाता ने इस देश को इस मुकाम पे लाकर के खड़ा कर दिया था एक वकत ऐसा था कि हमारे देश में अन और धन दोनों की कमी आई थे तब इस अंदाता ने लाल बादूर शास्त्री जी हमारे देश के परधान मंतरी थे उनके कैने से एक दिन का बरत रख करके इस देश को आतम निर्भन बनाने का काम किया था और संत राम सिंग जी भी चाते थे कि इसी तरह से हमारा देश कांदाता जो है आज जो प्रिशान है दुखी है जिससे आज के अंदर की सरकार सब कुछ लेना चाहती है के अंदर की सरकार की आंक खुले इसके लिए उन्होंने अपने आपको कुर्बान कर लिया शादत दे दी मैं तो आज उनको नमन करने आए था मैं तो आज उनके परति अपनी शर्दार्फित करने आए था कि ऐसे महापुर्शों को ना किएल अपने चल्ड़ों में स्थान दे बल्के उनके दुबारा दीगी शिक्षा से अनेक उनेक संत राम्शिंग पैदा करे ताकि इस देश का उदार हो उसके, इस देश का किसान खुशाल हो उसके मैं एक बार अपनी पार्टी की तरफ से अपने प्रिवार की तरफ से जहां संत्जी को अपनी शर्दार अर्पित करने हैं वहीं पूरे सिख समाज के जो आगू है सिख और जाट और जट सिख में कोई फरक नहीं है हम तो सिरफ जिन्होंने केस रख लिया, दाड़ी रख लिया, जिन्होंने पांचन धर्म की चीजे अपना लिए वह सिख होगे मेरे पढ़नाना भी सिख थे और हमारे परिवार का तो संबन्द भी हमेशा सिखों के साथ है बहुत गैरा रहा है चुटाला साथ जब कभी पंजाब में गए, जब कभी भी उन्होंने जब भी कोई धार्मी कायोजन हुए उन्हें जाकर के जो बीच दीर पंजाबी में अपनी बात कही तो मांकी जो संगत सुनने वाली थी वो कहती थी कि हमें उमीद नहीं थी कि चुटाला साथ भी इतनी शुद पंजाबी बोल करके हमारे से बात करेंगे मैं तो चुटाला साथ ने आना था लेकिन उमर का तकाचा है ज्यादा उमर है उसके साथ-साथ पिछले दिनों करोना से पिरित हो गए थे इसकर के आज आपके बीच में आनिसके मैं उनका संदेश आप तक लेकर किया था उनकी तरफ से आप सब को जहां उनका आपके चलनों में जहां पढ़नाम करने आया हूं वहीं परमपिता परमात्मा से प्राथना करता हूं कि हम सब को इन महापुर्शों के दिखायों रस्ते पे चलने की हिम्मत बख्षे यही बात आप से कहने थी वाई गरुजी का खाल साथ वाई गरुजी की पते पते बाता है